Hello everyone welcome to Rojgar with Ankit. मैं हूं नेहा और आप सभी का स्वागत करती हूं। आशा करती हूं कि आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे और अपनी सेहत और स्वास्थ्य का ध्यान भी अच्छे से रख रहे होंगे। तो चलिएगा, ये है हमारा लेक्चर नंबर टू जो कि प्रेसिडेंट का पार्ट टू है और जो हम पार्ट वन इससे पहले वाली वीडियो में देख चुके हैं और जो POLITY का जो टोटल लेक्चर है वो उसका ये तीसवा लेक्चर है। आज ये तीसवा लेक्चर आया है। तो देखिए, जो नए पहली बार इस लेक्चर को देख रहे हैं तो अगर वो खाली राष्ट्रपति पढ़ना चाहते हैं तो वो इससे पहले प्रेसिडेंट ज़रूर देखें। और देखिए, सारी चीज़ें आपस में जो पहले तीस लेक्चर में अब जो करा चुकी हूँ मैं पहले उनतीस लेक्चर में, तो सारी चीज़ें मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करती चल रही हूँ। जो नए बच्चे हैं जिनको कुछ डाउट आ रहे हैं कमेंट सेक्शन में, तो मैं कोशिश करूँगी कि वो डाउट मैं आपके इस वीडियो में ले लूँ। और देखिए, फिर भी आपको अच्छा रहेगा कि आप पुरानी सारी वीडियोज़ अच्छे से रिवाइज़ करें ताकि आपको ये समझने में आसानी रहे। और आपको वीडियो की जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या आप जाके सर्च भी कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो सबका डाउट ये आ रहा है कि pdf कहाँ पे मिलेगी। तो ये जो pdf है हर लेक्चर की रोजगार विद Ankit टेलीग्राम ग्रुप में डाल दी जाती है, जो कि एक पब्लिक चैनल है। तो आप वहाँ यहाँ इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका इनवाइट लिंक ये है और इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे इसको ज्वाइन करिएगा और अपने जो भी वीडियो की pdf है या चैनल का कोई नोटिफिकेशन है या किसी भी भर्ती से रिलेटेड कोई न्यूज़ आती है तो वो आपको सबको इसमें डाल दी जाती है। तो अब चलिएगा आज के क्वेश्चंस देखते हैं कि कमेंट सेक्शन में क्या क्वेश्चन पूछे गए। एक क्वेश्चन ये है कि अगर कोई सदस्य चार उम्मीदवार में से किसी एक को वोट नहीं देना चाहता तो क्या वो ऐसा कर सकता है? हाँ जी, वो ऐसा कर सकता है। उसकी मर्जी है कि वो किसी को वोट देना चाहे या ना देना चाहे। कि, कि आपको राष्ट्रपति के ये राष्ट्रपति चुनाव के बारे में पूछ रहे हैं तो राष्ट्रपति चुनाव के बारे में मैं बता चुकी हूँ आपको, जैसे कि कोई एमपी या एमएलए राष्ट्रपति चुनाव में वोट करने वाले हैं, तो जैसे कि कोई चार सदस्य खड़े हुए हैं, वन टू थ्री फोर, तो इनमें क्या होता है राष्ट्रपति चुनाव में हमको इनको अपने क्रम में लगाना होता है कि अपनी वरीयता देनी होती है कि मैं पहले नंबर पे किसको चाहती हूँ या आप किसको चाहते हो, दूसरे नंबर पे किसको चाहते हो। इसी प्रकार अगर कोई उम्मीदवार ना चाहे कि वो इसको पहले नंबर के उम्मीद जो एमपी है वोट डालने वाला है, वो ना चाहे कि वो इस पहले नंबर के उम्मीदवार को किसी क्रम में रखे, तो वो उसकी मर्जी है, वो ना चाहे तो ऐसा कर भी सकता है। ठीक है, आ गया होगा समझ आपको ये। तो अब नेक्स्ट डाउट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा का टाइम तो छः साल है, पर उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच साल है, तो उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के सभापति होते हैं। ठीक है, ये सब हम यहाँ तक तो हम पढ़ चुके हैं। तो एक साल के लिए कौन बनेगा? तो देखिए, मैं आपको पहले बता दूं, राज्यसभा का टाइम छह साल नहीं होता है, राज्यसभा के सदस्यों का टाइम छह साल होता है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है, उसका कहीं कभी विघटन नहीं होता है, उसका कोई कार्यकाल नहीं है। राज्यसभा एक परमानेंट बॉडी है। और राज्यसभा में क्यों परमानेंट बॉडी है? क्योंकि इसके एक तिहाई जो सदस्य हैं हर दूसरे साल पर रिटायर होते हैं और उसके बाद में नए सदस्य इलेक्शन होके आ जाते हैं।
ठीक है, अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। इस प्रकार राज्यसभा का तो विघटन ही नहीं होगा, तो ये एक साल बचने का कुछ ऐसा ऑप्शन बचता ही नहीं है, ऐसी कोई बात होती बचेगी नहीं कि भाई एक साल के लिए कौन आए। चलिएगा तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बहुत सारे लोगों को डाउट है मनोनीत और निर्वाचित में, तो मैं अभी आपका ये डाउट बहुत अच्छे से यहीं पे क्लियर कर देती हूँ। तो देखिए, एक तो होता है निर्वाचित। निर्वाचित का मतलब है इलेक्टेड, जो कि आप वोट देते हो। जैसे कि जो आपके राज्य में, अगर आप राज्य के लिए वोट दे रहे हो तो वहां पे जो विधानसभा, जो कि विधानसभा में जो चुन के जाते हैं उनको बोला जाता है MLA, member of legislative assembly. ठीक है, आपने उनको जाके डायरेक्ट वोट दिया, ठीक है, तो वो हो जाते हैं निर्वाचित। जिनको आप चुनते हो, वोट देते हो, वो निर्वाचित हो जाते हैं। और ऐसे ही आप लोकसभा में एमपी के लिए वोट देते हो तो एमपी हमारे निर्वाचित हो जाएंगे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और देखिए, लोकसभा और राज्यसभा दोनों के मेंबर को हम कहते हैं एमपी, दोनों के सदस्य को हम एमपी कहेंगे। पर जो हमारे लोकसभा के जो सदस्य होते हैं वो हमारे लिए हम हमसे हम उनको प्रत्यक्ष रूप से चुनते हैं, पर जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं उनको हम नहीं चुनते हैं। जो राज्यसभा के एमपी होते हैं वो अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। हो गया होगा ये वाला डाउट क्लियर। अब ये मनोनीत सदस्य कौन होते हैं ये मैं आपको बता दूं। तो देखिए, जैसे कि राष्ट्रपति हैं, ठीक है, केंद्र में तो राष्ट्रपति और राज्य में गवर्नर। तो ये देखिए, जैसे कि राज्यसभा के लिए 12 सदस्य मनोनीत करते हैं। मनोनीत का मतलब है कि अपने मन से नॉमिनेटेड, मतलब कि वो उन्हें चुनाव की प्रक्रिया में गुजर के होके नहीं आना है, उनको मन से अपना चुन दिया गया है, मतलब कि आपको राज्यसभा का मेंबर बना दिया जाएगा। जैसे कि राज्यसभा की टोटल संख्या है 245, ठीक है, तो अब उसमें से 12 जो सदस्य हैं वो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होंगे। अब वो क्या-क्या मनोनीत होंगे, क्या-क्या कंडीशन है, वो हम पहले पढ़ चुके हैं। उसमें क्या होता है कि आप किसी कला क्षेत्र से हो, आपको किसी विशेषज्ञ विज्ञान या इन सब में आपका समाज कार्य, इन सब में आपकी रुचि हो, तो इस प्रकार से देख के आपको राष्ट्रपति जी मनोनीत कर सकते हैं। आई होप ये वाला डाउट क्लियर हो गया होगा। तो अब चलते हैं आगे देखते हैं। हाँ, एक और डाउट था कि मैम अगर नोट्स बनाएं या सिर्फ pdf से पढ़ें तो कैसा अच्छा रहेगा। ये देखिए, सबका ना अलग-अलग, हर इंसान अलग-अलग होता है। तो अब ये नहीं कि मैं आपको कहूँ कि आपको नोट्स ही बनाने हैं, तो आपको जैसा अच्छा लगे, आपको pdf से पढ़ा जाता है pdf से पढ़िएगा, आपको ऑनलाइन पढ़ा जाता है ऑनलाइन से पढ़िएगा, बुक से पढ़ा जाता है बुक से पढ़िएगा, नोट्स बनाने अच्छे लग रहे हैं तो नोट्स बनाइएगा, आपको जैसा अच्छा लगे वैसा पढ़िएगा। बट हाँ, कोशिश जरूर करिएगा, एडवाइस है कि आप एग्जाम से पहले कुछ इतने शॉर्ट नोट्स बना लें ताकि आप चीज़ों को बहुत जल्दी अच्छे से रिवाइज कर सकें, नोट्स बहुत शॉर्ट बनाएं। और देखिए, अब कुछ लोगों के आंसर्स जिनके जवाब नहीं मिल पाए हैं इसमें कमेंट सेक्शन वाले आंसर, एक तो कारण ये हो सकता है कि उनका मैंने कमेंट देखा ना हो, दूसरा कारण ये हो सकता है कि मैंने वो आंसर जानबूझ के इसमें नहीं लिए क्योंकि वो आने वाली एक या दो वीडियो में आपके वो डाउट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर कुछ को गवर्नर से रिलेटेड डाउट है, राज्यपाल से, और किसी को उपराष्ट्रपति से। तो आने वाले जो दो टॉपिक हैं वो यही हैं, तो उनमें आपका वो वाला डाउट क्लियर हो जाएगा। और देखिए कुछ लोगों का डाउट मैंने वहीं पर आपको आंसर दे दिया था। तो अब चलिएगा और अपना आज का लेक्चर शुरू करते हैं अब बिना किसी देरी के। तो आज हम पढ़ने वाले हैं, पुराने लेक्चर में हम राष्ट्रपति के बारे में पढ़ चुके हैं, राष्ट्रपति के पद के बारे में, उनके चुनाव के बारे में, ठीक है, उनके पढ़ चुके हैं। अब इस वाले लेक्चर में हम राष्ट्रपति की शक्तियां और उनके कर्तव्य क्या हैं, power and function of the president, हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो देखिए हमारे जो राष्ट्रपति जी हैं, उन आपने देखा होगा कि वो नाम मात्र के कार्यकारी प्रमुख हैं। वो हम लास्ट वीडियो में बहुत अच्छे से देख चुके हैं, फिर भी मैं आपको रिवाइज कराऊंगी ताकि चीज़ें कनेक्ट होती रहें और चीज़ें एकदम आइसोलेशन, मतलब कि एकदम एकांत में ना पढ़ी जाएं। सारे लेक्चर्स होते हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। और देखिए POLITY तो ऐसी ही है, आप जब तक लास्ट तक पढ़ोगे, POLITY क्या सारे सब्जेक्ट ऐसे ही होते हैं, आप हर लेक्चर से कनेक्ट होंगे। तो देखिए कृपया करके ये नहीं कि आप नया लेक्चर पढ़ रहे हो और पुराना दिमाग से सफा होता जा रहा है, रिवाइज करते रहिएगा हाथों हाथ। तो अब क्या बोल रहे थे हम कि राष्ट्रपति जी को बोला जाता है नाम मात्र का कार्यकारी प्रमुख, हमारी जो सरकार है उसका। और जो वास्तविक जो प्रमुख हैं वो कौन है हमारे, वो होते हैं प्रधानमंत्री जी, क्योंकि वास्तविक शक्तियां उन्हीं के पास में हैं। और देखिए हमारे जो राज्य के प्रमुख, यहाँ पर राज्य का मतलब देश से है। मैं आपको देखिए बार बार बता चुकी हूँ, जो नए बच्चे हैं उनके लिए बता दूं कि आपको ये POLITY पढ़ते टाइम याद रखना पड़ेगा कि राज्य का मतलब क्या यूपी, हरियाणा, बिहार, राजस्थान, इन सब से है कि राज्य का मतलब यहाँ पे देश से है। और देखिए कई जगह राज्य का मतलब हमारी सरकार से भी होता है। तो आपको इसका एक कॉन्टेक्स्ट कि किस संदर्भ में राज्य का शब्द प्रयुक्त किया गया है आपको ये याद रखना है। तो जो राज्य का प्रमुख मतलब कि हमारे देश का जो प्रमुख है, देश के जो हेड है, हेड ऑफ द कंट्री, उनको बोला जाएगा राष्ट्रपति को। और जो सरकार के प्रमुख है, हेड ऑफ द गवर्नमेंट, वो हैं हमारे प्रधानमंत्री जी। ये सब हम लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं, उसी का रिवीजन था। तो अब देखते हैं राष्ट्रपति की शक्तियां। तो देखिए अब ये राष्ट्रपति की शक्तियां किसमें, हम आर्टिकल तिरपन को दो भागों में तोड़ के पढ़ेंगे क्योंकि ऐसे आसानी रहेगी। तो पहले भाग में देखते हैं कि जो संघ की कार्यपालिका, ठीक है, जो संघ की कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होंगी। अब आपको मैं दोबारा बता दूं कि हमारी जो सरकार होती है उसके तीन स्तंभ होते हैं, एक कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका। तो कार्यपालिका जो होती है, विधायिका का काम है कानून बनाना, कार्यपालिका का काम है उन कानूनों को लागू करवाना, और न्यायपालिका का काम है अगर इन दोनों के बीच में कुछ रस्साकसी हो जाए और या कोई कानून बना है वो संवैधानिक है कि नहीं, वो देखना हमारी न्यायपालिका का काम है। तो आपको मैं बता दूं संवैधानिक क्या होता है। संवैधानिक का मतलब ये है कि जो हमारे संविधान में मूल कर्तव्य है और जो संविधान की भावना है, जो मूल भावना है, क्या उसको चोट तो कोई कानून नहीं पहुंचाता है, उसके खिलाफ तो नहीं है, उसी प्रकार से उसकी संवैधानिकता और असंवैधानिकता देखी जाती है।
ठीक है, अब इसका देखिए आर्टिकल तिरपन का दूसरा भाग है कि राष्ट्रपति जो कार्यपालिका की शक्ति है वो राष्ट्रपति में निहित होंगी। ठीक है, ये क्या उनका कहता है, ये आर्टिकल तिरपन कहता है। और राष्ट्रपति इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करेगा। इसका मतलब यह है कि राष्ट्रपति में जो कार्यपालिका की शक्ति दे दी गई है, ठीक है, निहित सारी कार्यपालिका, देखिए सीधा क्वेश्चन कि राष्ट्रपति में कार्यपालिका की जो संघ की कार्यपालिका की शक्ति किसमें है, आंसर राष्ट्रपति। ये कौन से आर्टिकल में लिखा गया है, आर्टिकल 53। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये हो सकता है कि राष्ट्रपति इसका प्रयोग संविधान के अनुसार किस प्रकार करेगा, तो आंसर या तो खुद करेगा या अपने अधिकारियों के द्वारा करेंगे। ठीक है, तो अब मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रपति की कुछ शक्तियां हैं कि वो उनके पास कार्यकारी शक्तियां हैं, उनके पास विधायी शक्तियां हैं, मतलब कानून बनाने से रिलेटेड हैं, वित्तीय शक्तियां हैं, पैसे मामलों से रिलेटेड कुछ शक्तियां हैं, न्यायिक शक्तियां हैं, मतलब कि जुडिशियल टाइप की जो न्यायालय है उसकी कुछ शक्तियां हैं, कूटनीतिक शक्तियां हैं, सैन्य शक्तियां हैं, आपातकालीन शक्तियां हैं, यही सब हम अब देखने वाले हैं। और कृपया करके जो मैं बोलूं ध्यान से सुनते रहिएगा और आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। मैंने बहुत कोशिश करी है कि आपको कोई डाउट ना रहे। तो अब देखते हैं कार्यकारी शक्तियां। अब हम ये देख चुके हैं कि एग्जीक्यूटिव क्या होते हैं, कार्यकारी क्या होते हैं। तो देखिए इसका कार्य है कि हमारे जो संविधान में भारत सरकार के जो सभी शासन संबंधी कार्य होंगे वो राष्ट्रपति जी के नाम पे होंगे। तो आप कृपया करके जो बोल रही हूँ वो भी ध्यान से सुनिएगा और ये जो यहाँ पे बॉक्स में लिखा हुआ है ये आपको याद करना है। ठीक है, तो ये है कि वह नियम बना सकता है और जो जो राष्ट्रपति जी हैं सारे कार्य उन्हीं के नाम पे होंगे, क्योंकि वो ही सिग्नेचर हस्ताक्षर करते हैं, कोई भी नियम कानून बनता है तब। और क्या है, देखिए सभी कार्य ही हो गया राष्ट्रपति जी के नाम पे। अब दूसरा है नियुक्ति की शक्ति। जो हमारे राष्ट्रपति जी हैं उनके पास में कुछ नियुक्ति की शक्तियां हैं। तो देखिए एग्जाम्पल के लिए आप सुनिएगा आप ध्यान से, वो प्रधानमंत्री नियुक्त करते हैं और अन्य मंत्री नियुक्त करते हैं। ठीक है, महान्यायवादी की नियुक्ति करते हैं, ये सब हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, प्रधानमंत्री, अन्य मंत्री, मंत्री परिषद, महान्यायवादी की नियुक्ति करते हैं और वह भारत के महानियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति करते हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति, ठीक है, अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति, राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति, वित्त आयोग की नियुक्ति ये राष्ट्रपति ही करते हैं। तो देखिए अब सीधा क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे बता दूं क्या बन सकता है कि हमारे चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति कौन करते हैं, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष है उसकी नियुक्ति, अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कौन करते हैं, तो आपका आंसर होगा राष्ट्रपति जी। और देखिए मैंने अभी ये चीज यहाँ पे क्यों नहीं लिखी है, क्योंकि ये सारे एक टॉपिक हैं कि संघ लेख संघ लोक सेवा आयोग आपका एक अलग चैप्टर है, तो वहां पे आपको अच्छे से बता दिया जाएगा कि इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं। ठीक है, आपको अभी यहाँ पे ये बेसिक आइडिया दिमाग में रखना है। अब वित्त आयोग जो कि आता है हमारे आर्टिकल 280 में, इसकी नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति जी करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है अंतरराज्यीय परिषद गठन, जो कि आर्टिकल दो में, जिसे कहा जाएगा इंटर स्टेट काउंसिल। इसका ये क्यों किया जाएगा, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है इसका गठन करने का, कि केंद्र और राज्य और अलग-अलग राज्यों के बीच में सहयोग करने के लिए ये परिषद का गठन होता है। और ये कौन करते हैं, ये हमारे राष्ट्रपति जी करते हैं और आर्टिकल दो के तहत करेंगे। अब एससी, एसटी और ओबीसी, इनके लिए जो आयोग का गठन होगा वो कौन करेंगे, वो हमारे राष्ट्रपति जी करेंगे। तो देखिए, वह अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों के लिए जो आयोग का गठन होगा वो राष्ट्रपति करेंगे। तो मैं आप, आपको बताती हूँ कि इस वाले बॉक्स से किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो देखिए, क्वेश्चन बनने के चांसेस ऐसे ज्यादा हैं कि वित्त आयोग का गठन कौन करेगा, किस वाले आर्टिकल के अंदर होगा, अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किस आर्टिकल के अंदर होता है, किसको ये शक्ति है। आपके पास में ऑप्शन होंगे संसद, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या और भी कुछ ऑप्शन हो सकता है। तो आपको पता है आपको कौन सा ऑप्शन चूज करना है, राष्ट्रपति। ठीक है, कोई डाउट तो अभी तक नहीं है, है तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। अब चलिएगा, अब आगे देखते हैं और इसकी देखते हैं विधायी शक्तियां। तो विधायी शक्तियां हैं कि मतलब <clears throat> कि कानून बनाने के मामले में राष्ट्रपति जी के पास में क्या-क्या शक्तियां हैं। तो देखिए, एक तो सबसे पहले आपको कितनी बार हम बता चुके हैं कि राष्ट्रपति जी संसद का एक अभिन्न अंग है। संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। राष्ट्रपति अगर किसी बिल पर हस्ताक्षर ना दें तो वो कानून नहीं बनता। तो बिल पर हस्ताक्षर करने की जो शक्ति है वो राष्ट्रपति की विधायी शक्ति है। ठीक है, इसके अलावा राष्ट्रपति जो सदस्य मनोनीत करते हैं, जो कि राज्यसभा में बारह सदस्य हो गए मनोनीत करते हैं, और अब तक दो सदस्य लोकसभा में भी मनोनीत करते थे एंग्लो इंडियंस, ठीक है, एंगल भारतीय। अब वो कि अब हमारा 26 जनवरी 2020 से उनका नॉमिनेशन, उनको मनोनीत करना खत्म कर दिया गया है। मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, अब आप बताइएगा जो वीडियो देख रहे हैं कि कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि वो किस संविधान संशोधन से ये किया गया है। और देखिए, बहुत चांस है कि ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा जाए किस संविधान संशोधन से किया गया है, तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अध्यादेश जो जारी करने की शक्ति है आर्टिकल 123 के जो अंदर आती है, राष्ट्रपति जी आर्टिकल 123 के अंदर अध्यादेश जारी कर सकते हैं। और ये अभी अध्यादेश मैं आपको इसी वीडियो में अच्छे से डिटेल में पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। और हमारे आप साथ में देख सकते हो, यहीं पे मैंने लिखा हुआ है कि आर्टिकल 213 के अंदर ये अध्यादेश की जारी करने की शक्ति हमारे गवर्नर को मिलती है राज्य में, और केंद्र में अध्यादेश जारी करने की शक्ति है हमारे राष्ट्रपति जी के पास में, जो कि आती है आर्टिकल 123 में। कैसे याद रख सकते हो सीधा कि देखिए हमारे यहाँ पे कानून कौन कौन बनाती है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति जी उसको साइन करते हैं। तो आप ऐसे याद कर सकते हो एक दो तीन, मतलब सारी पावर अध्यादेश में राष्ट्रपति जी के पास आ गई। ठीक है, राष्ट्रपति अध्यादेश कैसे जारी करेंगे ये अभी हम पढ़ने वाले हैं। और आपको बता दें कि देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट, महानियंत्रक एवं लेखा परीक्षा, संघ लोक सेवा आयोग, जो कि हमारे आईएएस वगैरह के एग्जाम कराते हैं, वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन एवं अन्य की जो रिपोर्ट है वो संसद के समक्ष कौन रखते हैं, वो राष्ट्रपति रखते हैं। तो देखिए इससे क्या दो आपको दो चीजें क्या याद रखनी है कि ये सब अपनी रिपोर्ट किसको देंगे, ये राष्ट्रपति के समक्ष रखेंगे और राष्ट्रपति वो रिपोर्ट वो संसद के समक्ष रखेंगे। आ गया होगा आपको समझ दोनों शब्दों में अंतर, ठीक है। और इसमें आपको मैं विधायी शक्तियां और कुछ बता दूं कि जो संसद के जो दोनों सदनों की बैठक कौन बुला सकते हैं, वो राष्ट्रपति जी बुला सकते हैं, तो वो एक विधायी शक्ति हो जाती है और उसे स्थगित कर सकते हैं, ये भी एक विधायी शक्ति हो जाती है। और लोकसभा का जो विघटन है, ठीक है, वो कौन कर सकते हैं, राष्ट्रपति जी कर सकते हैं, तो ये भी एक विधायी शक्ति है। और संसद के संयुक्त अधिवेशन की संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाए और उस वो बुलाने के लिए परमिशन आवाहन कौन करता है, वो राष्ट्रपति करते हैं, बट उसकी अध्यक्षता करते हैं हमारे लोकसभा के अध्यक्ष, ठीक है। आ गया होगा ये डाउट। ये वाला आपको संयुक्त अधिवेशन में क्या होता है कि अगर लोकसभा और राज्यसभा के बीच में किसी चीज पे मन मुटाव हो जाता है किसी बिल पे, तो उनकी संयुक्त बैठक जॉइंट सिटिंग उनको बुलाई जाती है और वो राष्ट्रपति के कहने पे बुलाई जाएगी, अध्यक्षता उसकी करेंगे हमारे लोकसभा के अध्यक्ष, ठीक है। अब और इसमें नेक्स्ट क्या है कि जो प्रत्येक नए चुनाव के बाद में जब भी कभी चुनाव होते हैं तो ये क्या है कि राष्ट्रपति को संसद के प्रथम अधिवेशन को संबोधित करना है, तो ये वाली पावर भी हमारी विधायी शक्ति के अंदर आ जाती है। तो अब चलिएगा नेक्स्ट देखते हैं, हमने देख ली एग्जीक्यूटिव पावर देख ली, लेजिस्लेटिव पावर देख ली, अब देखते हैं वित्तीय शक्तियां। क्या कोई पैसे से रिलेटेड राष्ट्रपति के पास में पावर है? तो जी है। देखिए एक तो आपको मैं अभी पहले भी बता चुकी हूँ, वार्षिक वित्तीय विवरण, जिसे इंग्लिश में कहा जाएगा एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जिसे हम आम बोलचाल की भाषा में बजट कह देते हैं, केंद्रीय बजट। पर हमारे संविधान में ये केंद्रीय बजट शब्द कहीं पे यूज नहीं किया गया है। जो संविधान में शब्द यूज किया गया है वो है वार्षिक वित्तीय विवरण, ठीक है। और उसको संसद के समक्ष कौन रखते हैं? सीधा क्वेश्चन, राष्ट्रपति जी। और ये आता किसके अंदर है? ये आता है आर्टिकल 112 के अंदर। और जो देखिए हमारा जो धन विधेयक होता है उसकी जो राष्ट्रपति की पूर्वानुमति, मतलब कि जो धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक जो होते हैं वो जब हमारे सदन में, सदन का मतलब यहाँ पे पार्लियामेंट, संसद का मतलब है लोकसभा, राज्यसभा दोनों से, तो धन विधेयक तो हमारा खाली पहले लोकसभा में ही जा सकता है। पढ़ा चुके हैं हम आपको कि धन विधेयक सिर्फ लोकसभा में पहले प्रस्तुत हो सकता है, राज्यसभा के पास में धन विधेयक के लिए कोई ज्यादा पावर नहीं है। तो जो धन विधेयक है वो आर्टिकल 110 में आता है, वो राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से ही संसद में पेश किया जा सकता है। और आकस्मिक निधि जो कि आती है आर्टिकल सड़सठ में। तो उससे जो पैसा निकल सकता है वो राष्ट्रपति जी उसको परमिशन दे सकते हैं। और आकस्मिक निधि क्या है कि भाई देखिए कंटिजेंसी फंड बोला जाएगा इसको, कि अचानक से कोई ऐसी सिचुएशन, ऐसी स्थिति आ जाए जो कि पहले सोची नहीं थी, तो उसके लिए जो अच्छा पैसा चाहिए, अच्छा खासा जिसके लिए पैसा चाहिए, तो वो, वो इसी निधि से आता है। और हम तीन निधि पढ़ चुके हैं, तो आपको अब कमेंट सेक्शन में बताना है कि ये तीनों निधियां कौन-कौन सी हैं और ये किस-किस आर्टिकल में, किस-किस अनुच्छेद में हमारे संविधान में वर्णित हैं। देखिए मेरा क्वेश्चन पूछने का उद्देश्य यही है कि आपको पुरानी वीडियो का याद है कि नहीं, और आप देखिए कमेंट करेंगे तो आपको याद रहेगा और आप कोशिश करेंगे कि एक बार आप पुरानी वीडियो से भी कंफर्म कर लें या आपके जो नोट्स हैं कि आप सही आंसर कर रहे हैं कि नहीं। इस प्रकार से आप चीज़ें बार-बार याद रिवाइज करते रहेंगे तो ज़्यादा चांसेस हैं कि चीज़ें लंबे टाइम तक याद रहें। और यही तरीका होता है याद करने का, कोई अलग स्पेशल टॉनिक नहीं है, यही एक टॉनिक है कि आप जितना रिवाइज करोगे, ठीक है। और सबसे ज़्यादा है जितना आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, जितना क्वेश्चन सॉल्व करके चीज़ें सीखी जा सकती हैं, वो एक किसी बुक से या किसी थ्योरी को पढ़ने से ज़्यादा आप चीज़ें क्वेश्चन सॉल्व करके याद रखोगे। न्यायिक शक्तियाँ, जुडिशियल रिव्यू, ठीक है, सॉरी जुडिशियल पावर, कि हमारे अब जो राष्ट्रपति हैं उनके पास में क्या-क्या न्यायिक शक्तियाँ हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, एससी मतलब सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय, एचसी मतलब हाई कोर्ट उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं और जो उनकी नियुक्ति का काम है वो हमारे राष्ट्रपति के पास में है। तो सीधा क्वेश्चन, ठीक है, यही बनेगा कि इनकी नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति जी। और देखिए एससी सुप्रीम कोर्ट से किसी विधि तथा तथ्य पर सलाह लेने की जो पावर है वो आर्टिकल 143 में आती है। और कृपया करके प्लीज ये वाला आप ध्यान रखिएगा, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं ये तो नहीं कहती कि बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ज़्यादा जिस जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैं आपको वो बताती हूँ। और आ, आ, आर्टिकल 143 के अंदर जो हमारे उच्चतम न्यायालय से राष्ट्रपति जी हैं किसी विधि मतलब कि किसी कानून पे सलाह ले सकते हैं, कोई तथ्य है, कोई बात चल रही है उस पर सलाह ले सकते हैं, परंतु जो उच्चतम न्यायालय ने उस पर सलाह दी हो राष्ट्रपति के लिए वो सलाह बाध्यकारी नहीं है। राष्ट्रपति की मर्जी है वो सलाह माने या ना माने, ठीक है। और क्षमादान की प्रक्रिया, ये हमारी क्षमादान की प्रक्रिया यहाँ पे गलत लिख गया है, ठीक है, मैं सही कर दूंगी, आर्टिकल 72 में आएगी। तो जो हमारे राष्ट्रपति के पास में जो क्षमादान की प्रक्रिया है वो आर्टिकल 72 में आती है, आर्टिकल 72 में। अभी हम ये पढ़ने वाले हैं क्षमादान की प्रक्रिया भी इसी में कि ये क्या क्या है, कैसे कैसे है, ठीक है। यहाँ पे बहत्तर लिख लीजिएगा। जो आपको मैं वीडियो भेजूँ, वो pdf भेजूंगी Telegram Channel पे, तो वहां पे यहाँ पे बहत्तर ही लिखा पाएगा आपको। अब जो अब हमारा पांचवा है कि किस और किस प्रकार की शक्तियां हैं, तो आपको मैं बता दूं कि कूटनीतिक शक्तियां, जिन्हें बोला जाता है डिप्लोमेटिक पावर्स। कूटनीति का मतलब ये है कि आप किस प्रकार चीज़ों को बैलेंस बना के चलते हो, आप किस प्रकार से डिप्लोमेट डिप्लोमेसी यूज़ करते हो कि दो चीज़ों को अच्छे से बैलेंस बनाया जाए। हर, क्योंकि भाई सब चीज़ें बैलेंस पे ही चलती हैं, तो दो राज्यों के बीच में, दो देशों के बीच में बैलेंस बनाना, जैसे कि अब भारत है इस टाइम पे, भारत चाइना के साथ में, अमेरिका के साथ में, रसिया के साथ में, इनके साथ में जो बैलेंस बनाने की कोशिश करता है, वो एक कूटनीतिक शक्ति, डिप्लोमेटिक जो कूटनीति है, डिप्लोमेसी है, उसी के अंदर वो आता है। ठीक है, तो हमारे राष्ट्रपति के पास में क्या कूटनीतिक शक्तियां हैं, तो मैं आपको बताऊं कि जो भी अंतर्राष्ट्रीय संधियां होती हैं, इंटरनेशनल ट्रीटी जो होती हैं और कोई समझौते होते हैं, तो वो राष्ट्रपति के नाम पे ही किए जाएंगे। पर हालांकि इनके लिए संसद की अनुमति जरूरी है। पहले अगर हमारी संसद अनुमति दे दे तो काम वो राष्ट्रपति के नाम पे ही किया जाएगा। तो ये एक तरह की कूटनीति शक्ति राष्ट्रपति के पास में है, ठीक है। और जो अंतर्राष्ट्रीय मंच हैं, ठीक है, उन पे जो भारत का प्रतिनिधित्व करता है, भारत को जो रिप्रेजेंट करते हैं, वो हमारे राष्ट्रपति जी ही करते हैं। और कूटनीतिज्ञों जैसे कि हमारे राजदूत हो गए, ठीक है, राजदूत एम्बेसडर हो गए, ठीक है, वो दूसरे देशों में भेजना या दूसरे देशों से हमारे देश में आते हैं, उनका स्वागत करना वो हमारे राष्ट्रपति जी के ही अंदर आता है। आ गया होगा आपको समझ। और देखिए बार बार मैं बोलती हूँ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछेगा। और ये मैं आपको बोलूँ कि आप देखिए लाइव चैट में डाउट पूछ लेते हो, बट आप कोशिश करिएगा वहाँ पे पूछ रहे हो ठीक है, अगर आप, आपको वहाँ पे आंसर नहीं मिल पाता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। नेक्स्ट है कि हमारे राष्ट्रपति के पास में क्या सैन्य शक्तियां हैं, तो मैं आपको बता दूं कि देखिए सैन्य बलों का जो सर्वोच्च सेनापति होते हैं, सीधा क्वेश्चन बनेगा, हमारे यहाँ पे जो सैन्य बल है उनके सर्वोच्च सेनापति कौन है, राष्ट्रपति जी। और देखिए वो जो हमारी सेनाओं के जो प्रमुख की नियुक्ति, जैसे कि थल सेना, जल सेना, वायु सेना, इनके जो प्रमुख की नियुक्ति है, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, इनके जो प्रमुखों की नियुक्ति है वो करते हैं हमारे राष्ट्रपति जी। और यदि कभी युद्ध की घोषणा और युद्ध की समाप्ति करनी है तो वो भी हमारे राष्ट्रपति जी करते हैं। तो देखिए किस प्रकार से आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछ के सम, आपको एग्जाम में कंफ्यूज किया जा सकता है। राष्ट्रपति की जगह क्या लिख दिया जाएगा, यहाँ पे लिख दिया जाएगा प्रधानमंत्री, ठीक है। तो इस प्रकार यहाँ पे क्या हो सकता है कि हमारे यहाँ पे संसद की घोषणा, सॉरी युद्ध की घोषणा कौन कर सकते हैं, वो कर सकते हैं राष्ट्रपति जी। पर उसको, उसके लिए पहले अनुमति किसकी चाहिए, संसद की चाहिए। सीधी बात है, ये तो इतना कॉमन सेंस है कि राष्ट्रपति जी थोड़ी ना खाली उनका जब मन करा बोल दिया कि युद्ध कर दो, उसके लिए तो परमिशन चाहिए संसद से। संसद मतलब यहाँ पे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, मंत्री परिषद, प्रधानमंत्री और संसद की परमिशन मिलेगी, तभी हालातों को देख के किसी पे युद्ध घोषित किया जा सकता है। अब एक है आप ये स्ववेक, स्व विवेक शक्ति, इसको बोला जाएगा डिस्क्रिशनरी पावर। इसका मतलब ये है कि राष्ट्रपति के पास में हमारे संविधान ने उनको कुछ डिस्क्रिशनरी पावर्स दी हैं, स्व विवेक शक्तियां दी हैं। ये है कि आप अपना विवेक लगा सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैं आपको कहूँ कि आपको यहाँ इसके नोट्स बनाने हैं, आप नोट्स बनाइएगा। आपको वीडियो से ही समझ आ रहा है तो आप वीडियो ही रिवाइज कर लीजिएगा, या आपको pdf से समझ आ रहा है तो आप pdf पढ़ लीजिएगा। तो मैंने आपको ये बात बता दी, बट आपको विवेक, आपको अपना दिमाग अपना लगाना है, आपको कैसे अच्छा लगे आपको वो करना है। तो यहाँ पे आप अपना विवेक यूज कर रहे हो, स्वयं विवेक शक्ति। और ये राष्ट्रपति जी को देखिए किन किन कंडीशंस में मिलती है कि जब हमारी लोकसभा में ना किसी भी दल के पास स्पष्ट बहुमत ना हो, अथवा जब प्रधानमंत्री की अचानक मृत्यु हो जाए तो उसका कोई स्पष्ट उत्तराधिकारी नहीं होता है, तो इस वाले केस में जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति कर सकते हैं वो हमारे राष्ट्रपति जी अपना स्वयं विवेक डिस्क्रिशनरी पावर का यूज करके कर सकते हैं। मंत्रिमंडल को विघटित करना, जब उन्होंने सदन में विश्वास मत हासिल ना किया हो, जब उन्होंने संसद में नो कॉन्फिडेंस मोशन हासिल ना किया हो, तो जब मंत्रिपरिषद का गठन विघटन होगा तो वो भी एक डिस्क्रिशनरी स्वयं विवेक शक्ति है। और ये मैं आपको लास्ट वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ। तो देखिए, क्योंकि देखिए सारी पुरानी वीडियो का एक साथ जो उनतीस वीडियो हम पढ़ चुके हैं उनका सब कुछ यहाँ पे लाके रखना पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल बनाए भी तो सारी खिचड़ी बन जाएगी और कुछ समझ नहीं आएगा। मैं कोशिश करती हूँ कि चीज़ें जितना टेबल फॉर्म में, जितना सादा से सादा सिंपल करके आपको पढ़ाई जाए उतना ही अच्छा है। और देखिए, लोकसभा को विघटित कर सकते हैं यदि मंत्रिमंडल ने अपना बहुमत खो दिया हो, तो सीधी ये सारी शक्तियां हमारी जो स्वयं विवेक शक्तियों के अंदर आ जाती हैं राष्ट्रपति की। अब नेक्स्ट देखते हैं आपातकाल शक्तियां। आपातकाल शक्तियां इनको बोला जाएगा इमरजेंसी प्रोविजंस, और ये हमारे संविधान में दी गई तीन प्रकार के आपातकाल हैं। राष्ट्रीय आपातकाल जिसे बोला जाएगा नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रपति शासन प्रेसिडेंट रूल, और वित्तीय आपातकाल फाइनेंशियल इमरजेंसी। तो मैं आपको बता दूं कि देखिए राष्ट्रीय आपातकाल आता है आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत, और राष्ट्रपति शासन ये आर्टिकल तीन सौ छप्पन और तीन सौ पैंसठ, आपने ज्यादातर तीन सौ छप्पन ही पढ़ा होगा, ये तीन सौ पैंसठ के तहत भी आता है। वो कैसे आता है, क्यों आता है, वो हम पढ़ने वाले हैं जब हम आपातकाल उपबंध इमरजेंसी प्रोविजंस जो पूरा टॉपिक पढ़ेंगे तो उसमें आपको वहां से मैं डिटेल में बताऊंगी। और वित्तीय आपातकाल आता है आर्टिकल तीन सौ साठ के अंदर। अब मैं आपको बता दूं हमारे देश में ये वाले आपातकाल भी लग चुका है। अब आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ये बताएंगे कि कितनी बार हमारे देश में अब तक राष्ट्रीय आपातकाल लग चुका है। हमारे देश में रा, राष्ट्रपति शासन बहुत सारे राज्यों में लग चुका है और वित्तीय आपातकाल अभी तक हमारे भारत देश में नहीं लगा है एक बार भी। और कोशिश होनी चाहिए, भगवान की कृपा रहनी चाहिए कि कभी ये लगे भी ना। ठीक है, अब आ, अगला देख लेते हैं कि भाई राष्ट्रपति के पास में और भी एक शक्ति आपने बहुत पढ़ा होगा, वीटो पावर। ठीक है, वीटो शक्ति। अब आपको मैं बता दूं कि ये क्या होता है कि देखिए जैसे आपको वीटो मतलब किसी से एक्स्ट्रा पावर मिल रही है, जैसे कि आप 50 लोगों का ग्रुप है क्लास में, आपका 50 लोगों का ग्रुप है और आपको वहां पे पावर मिलती है कि दो लोग हैं, ठीक है, कि आपको पावर है कि आप चाहें तो इनके लिए कुछ डिसीजन, कुछ निर्णय ले सकते हैं या उस डिसीजन को हटा सकते हैं। तो वो जो डिसीजन लेंगे वो आएगा वीटो पावर के अंदर, क्योंकि उनके पास में एक स्पेशल पावर है। तो इसी प्रकार हमारे संविधान में जो वीटो शक्ति है, वीटो पावर है, वो आर्टिकल 111 अनुच्छेद के तहत वो हमारे राष्ट्रपति जी को मिलती है। तो देखिए जब मैं आपको बता दूं कि जब संसद कोई विधेयक है उसे पारित करेगी तो वो अधिनियम तो तभी बनेगा तब उस पर राष्ट्रपति जी अपने हस्ताक्षर दे देंगे, मतलब कि उसको अपनी सहमति दे देंगे। तो अब जब कोई विधेयक संसद से पास होके राष्ट्रपति जी के पास में जाएगा तो राष्ट्रपति जी के पास में तीन उस आर्टिकल 111 के अनुच्छेद के तहत उनके पास में तीन विकल्प हैं।
ठीक है, तीन विकल्प क्या है कि या तो अपनी वो विधेयक पर स्वीकृति दे दें, या वो बोल दें कि भाई हमें विधेयक पसंद है, स्वीकृति दे दी। नंबर दो, विधेयक पर अपनी स्वीकृति को सुरक्षित रख सकते हैं। ठीक है, कि विधेयक को उन्होंने अपनी स्वीकृति को सुरक्षित रख लिया, अथवा, ठीक है, अब दो, दूसरा ऑप्शन तो ये हो गया। अब तीसरा ऑप्शन है कि वह विधेयक यदि धन विधेयक नहीं है, ठीक है, याद रखिएगा धन विधेयक नहीं, मैं यहाँ पे धन विधेयक के मामले में बात नहीं कर रही हूँ, वह विधेयक को संसद के पुनर्विचार हेतु लौटा सकते हैं। हालाँकि यदि संसद, ठीक है, तीसरा ऑप्शन मैं आपको बता रही हूँ कि अगर वो विधेयक धन विधेयक नहीं है तो राष्ट्रपति जी उस वाले विधेयक को संसद के पास में पुनः विचार, वापस से विचार के लिए लौटा सकते हैं। यदि संसद अब इस वाले विधेयक को दोबारा से पास करके, दोबारा पास करें या तो किसी संशोधन के साथ में या बिना संशोधन के साथ में वापस से राष्ट्रपति के पास भेज दें तो राष्ट्रपति को उसको अपनी स्वीकृति देनी होगी। ठीक है, आ गया होगा समझ। और अभी आप ये पूरा लेक्चर देखिएगा, इस प्रकार का आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा कि किस किस विधेयक में राष्ट्रपति जी को परमिशन देनी ही पड़ेगी और किस क्या क्या कंडीशन है, कौन कौन से संविधान संशोधन से ऐसा आया है, ये पूरा इस लेक्चर को खत्म होते होते आपको पता चल जाएगा। अब देखिए, जो सामान्य तौर पे चार प्रकार की वीटो होती हैं जो हम और भी देशों में देखते हैं, अपने यहाँ पे भी देखते हैं। तो एक जो पहली वीटो होती है उसे बोला जाता है अत्यांतिक वीटो, जिसे बोला जाएगा एब्सोल्यूट वीटो। इसके द्वारा क्या है कि इसमें क्या राष्ट्रपति जी क्या करेंगे कि विधायिका द्वारा पारित विधेयक पर अपनी राय सुरक्षित रख लेंगे, मतलब कि उन्होंने अपनी राय अभी सुरक्षित रख ली है, कोई राय दी नहीं है। और दूसरा है विशेषित वीटो, जिसको कहा, कहा जाएगा क्वालिफाइड वीटो, जो कि विधायिका द्वारा उच्च बहुमत द्वारा निरस्त की जा सकती है। इसका मतलब ये है कि राष्ट्रपति जी ने, ठीक है, हम राष्ट्रपति ने कोई भी, कोई उनको चीज पसंद नहीं आती है, तो ये आपको मैं अमेरिका के केस में बता रही हूँ, हमारे भारत के राष्ट्रपति जी को ये वाली वीटो की पावर नहीं मिलती है, क्वालिफाइड वीटो नहीं मिलती है। इसमें क्या है कि उन्होंने अमेरिका में क्या होता है कि अगर उनके राष्ट्रपति को कुछ पसंद नहीं आता तो उन्होंने वो वापस से भेजा कि इस पे विचार करिएगा, इस पे पुनर्विचार करिएगा, तो अब जब उनको वो वाली चीज पुनर्विचार करके वापस से वहां पे भेजनी पड़ेगी राष्ट्रपति के पास में, तो उनको क्या करना होगा कि वो जो किस उच्च बहुमत द्वारा पास करी जाएगी, ठीक है, उच्च बहुमत द्वारा ही उनको जो उनके हाउस है, जो उनके सदन है वहां पे उच्च बहुमत द्वारा पास करके तब वो वापस राष्ट्रपति को भेज सकते हैं और तब राष्ट्रपति को वो बात माननी होगी। और हमारे देश में ऐसा नहीं है, हमारे देश में यह है निलंबनकारी वीटो, इसका मतलब है सस्पेंसिव वीटो। इसमें क्या है कि जो विधायिका द्वारा साधारण बहुमत द्वारा निरस्त की जा चुकी। अभी जैसे मैं आपको तीसरे ऑप्शन में बताया था कि हमारे तीन विकल्प होंगे राष्ट्रपति के पास में आर्टिकल 111 के तहत, तो उसमें मैंने आपको अभी एक चीज बताई थी कि अगर कोई विधेयक राष्ट्रपति जी पुनर्विचार के लिए हमारे संसद के पास में भेजते हैं, तो अगर संसद उस विधेयक को दोबारा से पास कर देती है, और वो भी क्या एक, साधारण बहुमत से पास करना है, साधारण बहुमत से पास करके वापस से राष्ट्रपति जी के पास में भेज देगी तो राष्ट्रपति जी को उस पर अपनी सहमति, अपने हस्ताक्षर, अपने सिग्नेचर देने होंगे। तो ये कौन सी वीटो हो जाती है? ये हो जाती है हमारी निलंबनकारी वीटो, ठीक है। और एक है हमारी पॉकेट वीटो। पॉकेट वीटो का मतलब है कि विधायिका द्वारा पारित विधेयक पर कोई निर्णय ना लेना, मतलब उसे ऐसे ही अपनी टेबल पे छोड़ देना, अपनी इसे बोलते हैं जेब, ठीक है, पॉकेट माने जेब, ऐसे ही पड़े रहने देना, उस पर कोई निर्णय ना लेना, तो उसे बोला जाएगा पॉकेट वीटो। आई होप अब आपको ये वीटो वाले डाउट समझ आ गए होंगे। और ये याद रखनी है कि हमारे जो राष्ट्रपति हैं उनको एक तो आत्यंतिक वीटो मिलती है, निलंबनकारी वीटो मिलती है, पॉकेट वीटो मिलती है, उनके पास में विशेषित वीटो नहीं है, ठीक है, विशेषित वीटो नहीं है, ये मैं आपको बार बार बोल रही हूँ। और देखिए पॉकेट वीटो का इस्तेमाल आप देख सकते हो, आपने बहुत सुना भी होगा उन्नीस सौ छियासी में जो हमारे राष्ट्रपति जैल सिंह द्वारा भारतीय डाक संशोधन अधिनियम के संदर्भ में इस वीटो का प्रयोग किया गया था। इसमें क्या था कि ये जो भारतीय डाक संशोधन अधिनियम था, ये जब राजीव गांधी की सरकार द्वारा पारित किया गया था, तो इस विधेयक से क्या था कि जो प्रेस, जो हमारी अखबार वगैरह हैं, इनकी जो स्वतंत्रता थी उस पर प्रतिबंध लगाने की कोशिश करी गई थी। बट राज, जो हमारे उस टाइम पे राष्ट्रपति थे जैल सिंह जी उन्नीस सौ छियासी में, उन्होंने अब क्या करा कि इस पे उन्होंने पॉकेट वीटो लगा दी और ये वाला कानून बन नहीं पाया था, ठीक है। तो आ गया होगा आपको समझ कि देखिए राष्ट्रपति के पास में भी कुछ शक्तियां हैं, ये नहीं कि हम यही कह दें कि सिर्फ खाली वो नाम मात्र के ही हैं। अब आप देख सकते हो कि वहां पे राष्ट्रपति जैल सिंह ने, जैल सिंह जी ने वो वाला कानून बनने से रोक लिया था और प्रेस की स्वतंत्रता बनाए रखी थी। ये बात है उन्नीस सौ छियासी की। और आपको देखिए सबसे जो इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने यहाँ पे लिखा है कि संविधान संशोधन से संबंधित अधिनियम में राष्ट्रपति जी के पास में कोई भी वीटो शक्ति नहीं है, ठीक है। और ये चौबीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1971 में जो आया था, इसने क्या कर दिया कि जो राष्ट्रपति को अपनी स्वीकृति देने के लिए बाध्यकारी बना दिया। अगर कोई संविधान संशोधन विधेयक राष्ट्रपति जी के पास में जाएगा तो उन्हें उस पर अपनी स्वीकृति देनी ही होगी, ठीक है। उसमें वो अपनी किसी भी पॉकेट वीटो या जो भी हमने वीटो देखी है, इस वीटो शक्ति का इस्तेमाल आर्टिकल 111 में जो हमको दे रखा है उसके तहत नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आ गया होगा समझ। और ये आपको मैं बता दूं, देखिए एक तो हमारा धन विधेयक और एक हमारा संविधान संशोधन अधिनियम विधेयक, ये दोनों जो विधेयक होते हैं जब संसद में प्रस्तुत होते हैं तो इन पे चाहिए होती है पहले राष्ट्रपति की परमिशन, ठीक है। तो अब राष्ट्रपति की परमिशन से ही पहले ये संशोधन आते हैं, तो भाई पूरे पूरे चांस है कि राष्ट्रपति जी तो इनको अपनी बाद में हस्ताक्षर इनके तो मिल नहीं है, अब इसमें ना हस्ताक्षर देने का तो कोई सवाल बनता नहीं है। पर याद रखना है संविधान संशोधन में वीटो नहीं है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि संविधान संशोधन को तो दोनों सदनों में, मतलब कि लोकसभा में और राज्यसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है, पर जो धन विधेयक है वो सिर्फ पहले लोकसभा में ही आएगा और वो भी राष्ट्रपति की परमिशन के द्वारा।
तो देखिए, मैंने कोशिश करी है कि बहुत ही स्लो स्लो बोल के पढ़ाऊँ, क्योंकि लास्ट वीडियो में कमेंट आ रहे थे कि थोड़ा मैं स्पीड बढ़ जाती है बीच बीच में। ये मेरा थोड़ा नेचुरल फ्लो है कि थोड़ा तेज बोलने की स्पीड है, पर मैं कोशिश करती हूँ कि धीरे धीरे बोलूँ। जिनको भी तेज लगती है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा स्पीड कम करके स्लो करके यूट्यूब ने जो फीचर दिया है पॉइंट सेवन फाइव एक्स पे करके देख सकते हैं, और जिनको स्लो लगती है वो स्पीड बढ़ा के भी देख सकते हैं। तो अब चलिएगा, और क्या बचता है इसमें? अब हमारा ये है, मैं आपको बताया था कि मैं आपको राष्ट्रपति के जो अध्यादेश हैं उनको जो जारी करने की शक्ति है आपको मैं वो बताती हूँ। तो देखिए, एक तो मैं अभी बता दूं, हमने अभी यहाँ पे वीटो पढ़ लिया। अभी ये वीटो, अभी हम इसको क्या कहते हैं, हम राज्य विधायिका पर क्या क्या वीटो है, कैसे कैसे ये वीटो लगा सकते हैं, ये मैं आपको पढ़ाऊंगी कि राज्य से भी तो जो कुछ कानून बन के जाएंगे। अभी तो हमने केंद्र पर कानून पे वीटो लगाने की बात करी है, तो मैं ये आपको बता दूं कि राज्य विधायिका पे क्या होता है। देखिए, ये वाला तो मैं आपको अच्छे से डिटेल में मैं वहां पे पढ़ा दूंगी जब हम वो पढ़ेंगे गवर्नर पर। हल्का सा मैं आपको बता दूं कि राज्य विधायिका के मामले में क्या होता है कि राष्ट्रपति जी हैं, ठीक है। देखिए, जब राज्य विधायिका में क्या होगा कि पहले जब आ, उनकी जो लोकसभा, उनकी जो विधानसभा है, जो राज्य पे स्तर पे बात कर रही हूं मैं, यहाँ पे लोकसभा राज्यसभा को अब नहीं लाना है, हम यूपी के, आप यूपी ले लीजिएगा, यूपी में कोई कानून पास कर दिया हमारी लोक विधानसभा ने और हमारी विधान परिषद ने, तो क्या होगा कि वो राज्यपाल के पास में आएगा और राज्यपाल जब उस पर विचार करता है तो वो आर्टिकल 200 के अंतर्गत करता है विचार, ठीक है। राज्यपाल के पास में जो कानून आते हैं साइन होने के लिए, विधायक विधायिका विधेयक आता है, तो वो आर्टिकल 200 के अंदर राज्यपाल उस पर विचार करते हैं और उनके पास में चार ऑप्शन होते हैं कि ये या तो वो उस विधेयक को अपनी स्वीकृति दे दें या उस विधेयक पर अपनी स्वीकृति सुरक्षित रख लें। यदि वह धन यदि विधेयक अगर वो धन विधेयक नहीं है तो राज्य को विधायिका के पुनर्विचार के लिए लौटा सकते हैं, ठीक है। और उनके पास में एक चौथा एक्स्ट्रा ऑप्शन ये होता है कि वो विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित कर लें, मतलब कि वो उस विधेयक को राष्ट्रपति जी के पास में भेज दें कि आप इस पर विचार करिएगा, मेरे को इस पर समझ नहीं आ रहा है, आप इसको बताइएगा, ठीक है। ये तो आर्टिकल 200 के तहत हो गया। अब आर्टिकल 201 में क्या होगा कि राष्ट्रपति के पास में वो विधेयक पहुंचा दिया गवर्नर ने, तो आर्टिकल 201 में राष्ट्रपति के पास में क्या पावर है कि या तो वो विधेयक पे अपनी स्वीकृति दे सकते हैं राष्ट्रपति जी, जो उनको पास गवर्नर ने पहुंचाया है राज्य का, या वो विधेयक पर अपनी स्वीकृति सुरक्षित रख सकते हैं। और तीसरा क्या है कि वह राज्यपाल को निर्देश दे सकते हैं यदि वह धन विधेयक नहीं है कि राज्य विधायिका के पास पुनर्विचार हेतु लौटा दें, ठीक है। यदि राज्य विधायिका किसी संशोधन के बिना अथवा संशोधन करे बिना उस विधेयक को वापस वा, पास करके राष्ट्रपति के पास में भेजती है तो राष्ट्रपति के पास, राष्ट्रपति की कोई मजबूरी नहीं है, वो बाध्य नहीं है कि वो उस पर अपने सिग्नेचर दें। जबकि अभी हमने दूसरे हाथ में पढ़ा, अगर ऐसा केस हमारी लोकसभा, हमारी जो संसद है उसके मामले में होता तो राष्ट्रपति बाध्यकारी थे उस पर अपनी परमिशन देने के लिए। आ गया होगा समझ, ठीक है। और अभी मैं ये डिटेल में आपको गवर्नर वाले चैप्टर में पढ़ाने वाली हूँ।
अब नेक्स्ट देखते हैं कि राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की क्या शक्तियां हैं हमारे पास में। तो ये देखिए, मैं आपको बता चुकी हूँ, राष्ट्रपति का अध्यादेश जारी होता है आर्टिकल 123 के तहत। और उसमें क्या है, अध्यादेश कब जारी कर सकते हैं? तो देखिए, या तो संसद के दोनों सदन ना हो उस टाइम पे, या कोई एक सदन ना हो, एक ही सदन काम कर रहा हो, ठीक है। और राष्ट्रपति को लगता है कि इस वाले सिचुएशन में, इस वाले माहौल में संसद में कानून बनाना पाना मुश्किल नहीं है, क्योंकि संसद चल नहीं रही है, तो हमें अध्यादेश, कोई कानून बनाने की देश के लिए ज़रूरत है, तो उसमें राष्ट्रपति आर्टिकल 123 के तहत अध्यादेश ला सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रपति जब संसद के दोनों सदनों का सत्र चल रहा हो ना, तो उस समय पर जो अध्यादेश लाया गया है वो अमान्य होता है, वो मान्य नहीं होता है, वो संवैधानिक नहीं होता है। अगर संसद चल रही है तो उस समय अध्यादेश का कोई मतलब नहीं है। और इस प्रकार से आपको मैं बता दूं कि जो राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति होती है वो विधायिका के समांतर नहीं होती है। कि मतलब कि यहाँ पे समांतर का मतलब है कि विधायिका जो कानून बनाने वाली संसद है वो हमारी कानून बना रही है, ठीक है, और ये यहाँ पे राष्ट्रपति जी अध्यादेश लाए जा रहे हैं, तो ये इसके समांतर नहीं है ये शक्ति, ठीक है, ये पैरेलल नहीं है एक दूसरे के, क्योंकि राष्ट्रपति जी तो अध्यादेश कुछ ही कंडीशन में ला सकते हैं, ये नहीं हमेशा अध्यादेश ले आए। तो इसीलिए ये वाली जो दोनों के कानून बनाने की शक्ति है विधायिका की और राष्ट्रपति की, ये एक दूसरे के समांतर नहीं होती है। चलिएगा अब इससे रिलेटेड कुछ सुप्रीम कोर्ट के केस देख लेते हैं। एक था कूपर केस जो हुआ था 1970 में। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था, देखिए अभी मैंने आपको बताया कि राष्ट्रपति को संतुष्टि हो जाए कि अध्यादेश जारी करना है कि नहीं, ऐसी सिचुएशन, ऐसी कंडीशन बन चुकी है कि अध्यादेश हमें जारी करना चाहिए या नहीं। तो इस पे जो सुप्रीम कोर्ट ने कूपर केस में कहा था कि जो राष्ट्रपति की जो संतुष्टि है ना, उसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है। उस पे न्यायिक समीक्षा, न्यायिक समीक्षा का मतलब है, जुडिशियल रिव्यू का मतलब है कि हमारी कोर्ट ये देखती है कि या ये, ये चीज संवैधानिक है कि नहीं जो हमारी सरकार ने करी है, क्या ये कानून सही से बना है कि नहीं। तो उस प्रकार से अगर राष्ट्रपति के अध्यादेश की न्यायिक समीक्षा है उस पर प्रश्न चिन्ह उठाया जा सकता है और उसकी न्यायिक समीक्षा करी जा सकती है। ये किस केस में आया, ये आया कूपर केस 1970 में। ये वाला इस पे अपना वर्डिक्ट था, अपना निर्णय जो सुनाया था वो सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था। और एक और मामला था डीसी वाधवा मामला जो कि उन्नीस सौ सतासी में आया था। और इस उन्नीस सौ सतासी में इसमें क्या कहा गया था, देखिए ये था कि बिहार में उस टाइम पे, ठीक है, ये किस बात की बात है, ये बिहार की बात है। तो इसमें क्या था कि उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ इक्यासी के बीच में बिहार के राज्यपाल द्वारा आप इमेजिन कर सकते हो दो सौ छप्पन अध्यादेश जारी किए गए थे इतने कम टाइम में, उन्नीस सौ सड़सठ से ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ इक्यासी तक। दो सौ छप्पन अध्यादेश, कितना ज़्यादा, कितना बड़ा नंबर है, ये जारी करे गए। मतलब समय समय पर जारी कर करके एक एक अध्यादेश को चौदह वर्ष तक रखा। मतलब एक ही अध्यादेश को बार बार जारी कर रहे हैं बार बार उसे पास कर रहे हैं और उसे चौदह वर्ष तक रख लिया। तो ये क्या हुआ कि इस पे अब ये सुप्रीम कोर्ट के पास में मामला जाता है तो सुप्रीम कोर्ट कहती है कि अगर आप एक ही अध्यादेश को बार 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 जारी कराए जा रहे हो और अपनी जो विधायिका है, जो कानून बनाने वाली है, विधायिका केंद्र में तो हो जाएगी लोकसभा, राज्यसभा और हमारे राज्य में हो जाएगी विधानसभा, ठीक है। अगर आप उनका उपयोग नहीं करते हो कानून बनाने के लिए और आप बार बार अध्यादेश लाए जा रहे हो तो ये असंगत है, संविधान का उल्लंघन है। ये बोला था डीसी वाधवा मामले में। तो आप ये दोनों केस याद रख सकते हो, ये दोनों केस हमारे संविधान में राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति से रिलेटेड है। अब आपको सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि अध्यादेश का समय अवधि कितनी होगी? एक अध्यादेश आ गया तो वो कितने समय तक अधिक से अधिक चल सकता है? तो अधिकतम समय अवधि होगी एक अध्यादेश की छह महीने और प्लस छह हफ़्ते। ये छह महीने क्यों हो गई? क्योंकि देखिए छह महीने ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपको बता चुकी हूँ कि दो संसद की जो बैठकें हैं, ठीक है, उनके बीच में जो दो संसद के सत्र हैं, जैसे कि बजट सत्र हो गया, मानसून सत्र हो गया और शीतकालीन सत्र हो गया, इनके मध्य में जो सबसे ज़्यादा जो अंतर हो सकता है वो छह महीने से ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो छह महीने तो वो अंतर हो गया। और ये है, और ये कहा गया है कि अगर अध्यादेश जारी हो गया, उसके बाद में लोकसभा और राज्यसभा की बैठक हो गई तो उनके बैठक के बाद में तो छह हफ़्ते तक और ये अध्यादेश चलेगा, वरना उस छह हफ़्ते के अंदर संसद को वो पास करना पड़ेगा, वरना वो अध्यादेश कानून नहीं रह जाएगा अगर वो संसद उसको पास नहीं करती है। अब आपके मन में डाउट ये आ रहा होगा कि मानिए लोकसभा तो आज बैठ गई, ठीक है, लोकसभा तो मानिए जैसे 20 जुलाई को बैठ गई और राज्यसभा बैठती है 25 जुलाई को, तो ये छह हफ़्ते का दिन कब से गिना जाएगा, 20 जुलाई से गिना जाएगा या 25 जुलाई से? तो मैं आपको बता दूँ ये 25 जुलाई से गिना जाएगा, जो सदन अंतिम बैठक होगी जिसकी वो गिना जाएगा, ठीक है। और देखिए मैं आपसे बार बार विनती कर रही हूँ, अभी भी बोल रही हूँ ना, जब मैं आपको शब्द बहुत ध्यान से सुनने हैं और आपको राज्य में, ठीक है, और हमारे केंद्र की मतलब कि लोकसभा, राज्यसभा और जो हमारे राज्य पे है विधानसभा, इन चीजों को मिलाना, मिक्स करना नहीं है, इन चीजों को अलग-अलग करके समझिएगा, ठीक है। और अब हमारा नेक्स्ट है कि राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति, जो मैंने आपको बताया था कि मैं अभी ये आपको डिटेल में बताऊँगी पीछे यहाँ पे, तो ये आर्टिकल बहत्तर के अंदर आती है। और राष्ट्रपति क्षमादान कैसे कर सकते हैं, तो देखिए राष्ट्रपति को क्षमादान करने के लिए शक्ति आर्टिकल बहत्तर में मिलती है कि वो संघीय विधि के विरुद्ध किसी अपराध में, ठीक है, जो हमारा केंद्र है, जो यूनियन है, उसके कोई विरुद्ध अपराध किया गया हो या किसी सैन्य न्यायालय द्वारा दंड दिया गया हो और या दंड को मृत्यु <coughs> दी गई हो, तो उस वाले केस में जो क्षमादान की शक्ति है वो राष्ट्रपति के पास में है।
तो मैं आपको ये हल्का सा मैं समझा दूँ, बहुत ज़्यादा ये डिटेल में समझने की ज़रूरत नहीं है, ये वाले हल्का सा एक इसका बेसिक आइडिया रख सकते हो कि देखिए क्षमादान ये क्या है, ये पाँच प्रकार का हो सकता है। एक तो क्षमा, लघुकरण, परिहार, विराम, पविलंबन, ठीक है, पविलंबन। तो अब मैं आपको प्रविलंबन, ठीक है, ये क्या बोला जाएगा, इसको प्रविलंबन बोला जाएगा। क्षमा को बोलते हैं पार्डन, इसका मतलब है कि दोषों से पूरी तरह मुक्ति दे दी, कि या तो आप फांसी से पूरी तरह मुक्ति दे दी, या आपको बंदी मतलब आपको जेल में रखा था, आपको नहीं, जो भी है उसके लिए मैं बोल रही हूँ, उनको उससे छुट्टी दे दी, तो पूरी तरह से किसी को माफ कर देना हो गया पार्डन, मतलब कि क्षमा। एक है लघुकरण, जिसे बोला जाएगा कम्यूटेशन। इसका मतलब है कि दंड के स्वरूप को बदलकर कम करना। इसका मतलब कि जैसे मृत्यु दंड दिया गया है किसी को, अगर उसका लघुकरण कर, उसको कम कर, उसे कठोर कारावास में बदल दिया जाए तो उसे कहा जाएगा लघुकरण। इसमें क्या है कि आपका जो दंड है, पहले जो दंड था, जैसे आपको पहले मृत्यु दंड था, तो मृत्यु, सॉरी मैं बार बार आपको, जिस किसी को भी इसमें मृत्यु दंड था, उस मृत्यु दंड को कठोर कारावास में बदल दिया गया, तो उसको कहते हैं लघुकरण। अगर कोई अपराधी है और उसको परिहार कब, रेमिशन कब किया जाएगा, कि इसका अर्थ है कि दंड की प्रकृति में परिवर्तन किए बिना उसकी अवधि कम करना, मतलब कि किसी को बहुत सजा, कठोर सजा मिल रखी है पांच साल की, तो इसके अंदर क्या होगा कि जो हमारे राष्ट्रपति जी हैं वो कर सकते हैं कि वो सजा पांच की जगह दो साल की कर दें, एक महीने, एक साल की कर दें या कुछ कर दें, पर जो सजा का प्रावधान है, जो कठोरता उस सजा में उनको मिली है, वो ही सजा उस अपराधी की बरकरार रहेगी और पांच की जगह पे वो कुछ कम साल कर दी जाए या कुछ भी नंबर हो सकता है, मैंने आपको यहाँ पे समझाने के लिए बुलाया है। और एक है अगला विराम, जिसे कहा जाएगा रेस्पाइट। इसका मतलब ये है कि दोषी को ना मूल रूप से जो सजा दी गई थी उन्हें किसी विशेष परिस्थितियों में कम करना। अब विशेष परिस्थितियां क्या हो सकती हैं, या तो कोई शारीरिक अपंगता मतलब कि फिजिकल प्रॉब्लम हो सकती है, डिसेबिलिटी हो सकती है, या एक सिचुएशन ये हो सकती है कि प्रेगनेंसी की कंडीशन में, कि महिलाओं की जो गर्भावस्था की जो कंडीशन है उस अवधि के कारण भी उनको विराम, उनकी जो सजा है, ठीक है, उनको उसको कम करना पड़ सकता है, क्योंकि अब प्रेगनेंसी की कंडीशन में तो नहीं है कि जेल में रहा जाए, तो इस वाली कंडीशन में जो राष्ट्रपति जी हैं, इस वाले जो स्थिति में राष्ट्रपति उनकी सजा को कम कर सकते हैं, ठीक है। अब आता है प्रविलंबन, जिसको कहा जाएगा रिप्राइव। इसका मतलब ये है कि जैसे किसी दंड, ठीक है, पर रोक लगा देना, अस्थायी रूप से लोग रोक लगा देना, क्योंकि उसका उद्देश्य है कि व्यक्ति है वो क्षमा याचना अथवा जो दंड का लिए कोई भी याचना उसे डालनी है, अपराधी है वो वो याचना डाल सके, ठीक है। तो प्रविलंबन का मतलब है कि किसी पे थोड़ी अस्थायी रूप से रोक लगा देना, मतलब कि जैसे फांसी है, किसी को फांसी की सजा मिली है तो मृत्यु दंड पर अस्थायी रूप से रोक लगाना ताकि वो क्षमा याचिका या जो भी उसको करना है वो अपना इससे कर सके।
आ गया होगा आपको समझ, ठीक है। अभी भी इससे कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, आप उसमें पूछ सकते हो। और देखिए अभी ये नहीं कि राष्ट्रपति टॉपिक अभी कंप्लीट हो गया, अभी कम चैप्टर वाइज तो कंप्लीट हो गया है, बाकी जो इसकी अभी डिटेल है वो आपके आने वाले दो दो लेक्चर में या एक या दो लेक्चर जो भी होगा, मतलब कि एक तो हो गया उपराष्ट्रपति टॉपिक और एक राज्यपाल टॉपिक, वहां पे जब ये आपके तीनों टॉपिक कंप्लीट हो जाए तो तब आपको पता चलेगा कि आप ज़्यादातर क्वेश्चन, सारे ही क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। और जैसे ये तीनों टॉपिक कंप्लीट होते हैं तो इनका कंप्लीट होते ही हम टेस्ट लेंगे, ठीक है, वही वीडियो फॉर्मेट में लेंगे, जैसे लास्ट बार लिया था वीडियो फॉर्मेट में टेस्ट, उसी वीडियो के प्रारूप में हम आपका टेस्ट लेंगे। तो अब अगला क्वेश्चन है, सॉरी क्वेश्चन नहीं, अगला टॉपिक है कि जो राष्ट्रपति की हमारी संवैधानिक स्थिति क्या दी गई है। हमारे जो संविधान में राष्ट्रपति को भी कुछ संवैधानिक स्थिति की, राष्ट्रपति की क्या-क्या संविधान के हिसाब से पावर, शक्ति, क्या उनकी पोजीशन है, वो हम पढ़ने वाले हैं। तो आर्टिकल तिरपन अभी हमने एकदम स्टार्टिंग में पढ़ा है, फिर भी मैं आपको रिवाइज करा दूं। आर्टिकल 53 में है कि संघ की कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में होगी और राष्ट्रपति जी इस शक्ति का प्रयोग किसी के अपने द्वारा या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेंगे। आर्टिकल तिरपन में आता है। और जो मैंने यहाँ पे आर्टिकल लिखे, ये आर्टिकल बहुत ही महत्वपूर्ण है, कृपया करके इनको याद रखने की कोशिश करें। आर्टिकल चौहत्तर, आर्टिकल चौहत्तर बात करता है कि राष्ट्रपति की सलाह के लिए पीएम के नेतृत्व में मंत्री परिषद होगा। मतलब कि अब सीधा क्वेश्चन, मंत्री परिषद के बा-, बारे में हमारे संविधान में, केंद्र के मंत्री परिषद के बारे में हमारे संविधान में कौन सा आर्टिकल बात करता है? आर्टिकल चौहत्तर। राष्ट्रपति की सलाह के लिए पीएम के नेतृत्व में मंत्रिमंडल किस आर्टिकल? आर्टिकल चौहत्तर के अंदर। और ये देखिएगा, ये आर्टिकल ना हम आने वाले वीडियो में इतनी बार पढ़ लेंगे, इतनी बार पढ़ लेंगे। ये जब हम मंत्री परिषद पढ़ेंगे तो भी वहां पे पढ़ेंगे, प्रधानमंत्री जी पढ़ेंगे तो भी हम वहां पे पढ़ेंगे, मुख्यमंत्री पढ़ेंगे वहां पे मुख्यमंत्री के लिए पढ़ेंगे, राज्यपाल पढ़ेंगे। तो ये आर्टिकल इतने बार आपके पढ़ लिए जाने हैं, आपको वीडियो देखते देखते ही रिवाइज हो जाएंगे। आर्टिकल 75 में क्या है? आर्टिकल 75 बात करता है कि मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। यही तो हमारी संसदीय सरकार की एक अलग ही वो है व्यवस्था है, इसी से तो हमारी संसदीय सरकार महत्वपूर्ण बनती है। मैंने आपको पहले भी बताया कि संसदीय व्यवस्था की क्या विशेषता है हमारे यहाँ पे, क्योंकि इसमें क्या होता है, कार्यकारी जो होती है, जो वो हमारी विधानसभा, मतलब कि हमारी जो लोकसभा है, सॉरी हमारी जो कार्यकारी है वो लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। यही हमारी संसदीय सरकार की एक विशेषता है। अगर आपसे कोई एक शब्द में ना ये पूछे कि आप अपने, देखिए आपसे कोई दूसरे देश का है, ठीक है, कोई आपसे ये पूछता है कि आपके भारत देश में संसदीय सरकार है तो उसकी विशेषता क्या है, तो देखिए आपको जो सबसे पहली महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि यहाँ पे जो कार्यकारी है, जो एग्जीक्यूटिव है, वो हमारी जो लोकसभा है, ठीक है, जो विधायिका लोकसभा है, विधायिका है केंद्र में, उसका निम्न सदन है लोकसभा, उसके लिए सामूहिक रूप से अपने कामों के लिए जवाबदेही देनी होगी, जिम्मेदार होंगे। और दूसरा क्या है कि ये दो सदन है यहाँ पे, उच्च सदन निम्न सदन, पर ये जो पहली वाली विशेषता मैंने बताई है ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। आ गया होगा आपको समझ, ठीक है। और फिर भी देखिए मैं बार बार बोलती हूँ, आप कमेंट सेक्शन में पूछिए अगर कोई डाउट है। अब मैं आपको देखिए ये दो संविधान संशोधन और मैं यहाँ पे इनको बताती हूँ कि इनमें राष्ट्रपति से रिलेटेड क्या इनमें महत्वपूर्ण है। तो ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन आया था उन्नीस सौ छिहत्तर में, इन्हों ये आया था इंदिरा गांधी की सरकार के नेतृत्व में। तो इसमें क्या था कि इन्होंने कह दिया कि राष्ट्रपति पर प्रधानमंत्री के जो नेतृत्व वाली मंत्री परिषद है, ये जो मंत्री परिषद है, ठीक है, राष्ट्रपति पे इसकी सलाह बाध्यकारी होगी। मतलब जो इन्होंने कह दिया राष्ट्रपति जी को उस पर काम करना होगा, इन्होंने कह दिया ये ऐसे है तो ऐसे ही है, ये वाली जो चीज थी ये बाध्यकारी बना दी गई, ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा बना दी गई। पर उसके बाद में आता है चौवालीसवां संविधान संशोधन जो आता है 1978 में, जिसमें जो कि जनता पार्टी की सरकार द्वारा लागू किया गया था। इसमें कहा गया कि राष्ट्रपति का अधिकार है वह सामान्यतः अगर कोई मंत्री परिषद उसको सलाह भेजती है तो वो उस सलाह को पुनर्विचार के लिए मंत्री परिषद के पास में भेज सकता है। पर अगर वो मंत्री परिषद ने पुनर्विचार करके सलाह वापस से राष्ट्रपति के पास में भेज दी तो राष्ट्रपति को उस पर सिग्नेचर देने होंगे, बाध्यकारी होंगे, ठीक है। तो ये वाली बात कही गई थी चौवालीसवें संविधान संशोधन से। आपको मैं सिंपल शब्दों में बता दूं कि अब क्या कंडीशन है कि राष्ट्रपति एक बार किसी सलाह को पुनर्विचार के लिए मंत्रिमंडल के पास में भेज सकते हैं, पर पुनर्विचार के बाद दी गई सलाह के लिए राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य हैं। आ गया होगा समझ? नहीं आता है तो आप पूछ सकते हैं। और आपको मैं इसका देखिए इसका एग्जाम्पल बताऊं कब इसका प्रयोग किया गया और कब इस ये वाली सलाह, ये वाले तरीके का प्रयोग, चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम का प्रयोग अच्छा रहा। तो मैं आपको बताऊं कि देखिए अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे के करीब की बात है, जिसमें क्या था कि जो केंद्रीय मंत्रिमंडल था उसने उस टाइम पे राष्ट्रपति थे आर नारायण, ठीक है, आर के आर नारायण राष्ट्रपति थे। तो उनको क्या किया, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सलाह दी कि आप उत्तर प्रदेश में आर्टिकल 356 के तहत राष्ट्रपति शासन लगाइए, ठीक है, राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश की। तो राष्ट्रपति जी ने क्या किया, ये मामला दोबारा पुनर्विचार के लिए भेज दिया गया मंत्री परिषद को कि आप भैया आपने ये बोला है कि आप इस पे उत्तर प्रदेश में आप राष्ट्रपति शासन लगाइएगा, तो आप इस पे एक बार और विचार कर लीजिएगा कि आपने क्या ये सही, ये जल्दबाजी में तो निर्णय नहीं लिया है। तो इस पे क्या हुआ कि ये जब इन्होंने इसे दोबारा भेजा तो मंत्रिमंडल ने क्या किया कि इस निर्णय को दोबारा से राष्ट्रपति के पास में नहीं भेजा। तो इस प्रकार से जब इन्होंने इसको ये वाली सलाह भेजी थी तो वो काम में नहीं, मतलब वो लागू नहीं हो पाई। और इस प्रकार जो उस टाइम पे बीजे की बीजेपी की कल्याण सिंह की नेतृत्व वाली सरकार थी यूपी में, वो बच गई। ठीक है, ये उन्नीस सौ सतानवे की बात है। तो आप देख सकते हो कि इस वाले संशोधन से कि एक बार आप वापस भेज सकते हो पुनर्विचार के लिए, उसके प्रयोग से भी कई सरकारें हमारे भारत में अब तक बच चुकी हैं। आ गया होगा आपको समझ। और देखिए आपका क्या है कि आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, जितने आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, मैं बार बार कुछ तो कारण होगा, हर व्यक्ति बोलता है कि आप जितने क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। देखिए अब मैंने आपको पढ़ा दिया यहाँ पे ये, पर आपने अगर ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया और आपके क्वेश्चन में आ जाता है बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां, कुछ इस प्रकार के, और अगर आप वो गलती से गलत क्वेश्चन कर लेते हो, ठीक है, बाई मिस्टेक आपसे वो गलत आंसर कर लिया, तो अगर आप वो अच्छे से देख के उसे एनालाइज करोगे, रिवाइज करोगे, तो आपको एग्जाम में बहुत अच्छे से याद रहना है कि वो भाई मेरे को गलत नहीं करना था, मैंने तो अपने मॉक टेस्ट जो दिए थे, प्रैक्टिस टेस्ट जो, जो दिए थे, मेरे से वहां पे गलती हो गई थी, पर मेरे को तो अब एग्जाम में गलती नहीं करनी है। अब चलेगा, मैं आपको लेक्चर खत्म करते करते, समाप्त करते करते आपको एक मैं बोनस पॉइंट के साथ में छोड़ जाती हूँ। तो देखिए हम पढ़ने वाले हैं, कई जगह आपको ये शब्द दिखा गया कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यत, मतलब कि प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, इसका मतलब है कि इनको हटाने के लिए राष्ट्रपति, कोई हमारी संसद, लोकसभा, इनमें कोई विशेष तरीके की जरूरत नहीं है। जैसे हम आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के जज को कैसे हमारे को, जो हमारे मुख्य न्यायाधीश हैं उनको कैसे हटाया जा सकता है, कैस किस किस प्रकार से हमारी संसद में क्या क्या किस प्रकार से प्रस्ताव पास होते हैं, क्या होता है, तो उनके लिए किस प्रकार के विशेष प्रावधान किए गए हैं। पर ये प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट मतलब कि राष्ट्र के राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यत कार्य जो लोग करते हैं उनके लिए कोई ऐसे प्रावधान नहीं किए गए हैं कि आपको भाई ऐसे ऐसे हटाया जाएगा और आपको क्यों हटाया गया इस बात का जवाब देना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आपको कुछ नाम देखते को मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, एक पेज लेना है, एक तो यहाँ पे राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यत कार्य हो जाएंगे और एक इधर आप बना सकते हो गवर्नर के, ठीक है, राज्यपाल के प्रसाद पर्यत कार्य, प्लेजर ऑफ गवर्नर। तो आपको यहाँ पे लिखते चलना है। तो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल के लिए लिख के बताया है, तो आप ऐसे ही इन वाली जगह पे ये ऐड करते करते चलना है जैसे ही हमारे टॉपिक में बीच में आए। तो एक तो प्रधानमंत्री इनके इस पे काम करते हैं, महान्यायवादी काम करते हैं, और भी जो भी आएंगे वो यहाँ पे ऐड होते रहेंगे और जो गवर्नर वाले में है वो यहाँ पे ऐड होते रहेंगे। तो इससे क्या होगा कि मैंने ये वाले क्वेश्चंस काफ़ी आपके यूपी पुलिस और भी कई एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर में UPSI वगैरह इस लेवल के एग्जाम में, एसएससी एग्जाम में तो ये देखे हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। यूपी पीसीएस में भी देखे हैं कि इनमें से कौन सा प्लेजर ऑफ the president के हिसाब से कार्य करेगा, तो आपके पास में ऑप्शंस रहते हैं। तो अगर आप ये सारे ऑप्शंस कुछ ही होंगे, ठीक है, ये आप एक ही पेज पे एक ही जगह लिख लोगे तो बहुत आपके लिए आसानी रहने वाली है चीजें याद करने के लिए।
यही ऐसे तरीके, देखिए मैं आपको बता दूं, आपका ना किसी भी चीज़ को पढ़ने का क्या रहना चाहिए, मेरी सलाह है, माननी ना माननी आपकी मर्जी है। पहले तो आपका ये रहना चाहिए कि आप जहां से भी पढ़ रहे हो, आपका सबसे पहला ये रहना चाहिए, आपने अगर किसी बुक को, किसी टीचर को या किसी को भी आपने भरोसा कर लिया, तो आपका सबसे पहला जो टारगेट है, टारगेट नंबर वन आपका ये रहना चाहिए कि मेरे को इसके अंदर से अगर एक भी क्वेश्चन आ गया, अगर मैंने वो गलत कर दिया तो भाई बहुत ही गलत बात है। इसके अंदर से जो पढ़ लिया उससे तो एक भी क्वेश्चन बिल्कुल गलत नहीं करना है, इसको इतना अच्छी तरह पढ़ना है। दूसरा ये हो जाएगा आपका कि अगर आपको कोई आप एक्स्ट्रा पढ़ रहे हो तो आप वहां से देख सकते हो कि आप तब आपका मतलब ये वाला पहला जो टारगेट है कंप्लीट हो जाए तो दूसरा आप कहीं और जाने की सोच सकते हो। तो वीडियो खत्म करते करते मैं आपको एक कोट के साथ में छोड़ जाती हूँ। देखिए आपने बहुत सुना होगा, बहुत कहावत ये सुनी होगी कि अगर आप दस जगह गड्ढा खोदोगे दस दस फीट का तो बहुत कोई चांस नहीं है कि वहां पे पानी निकले। अगर आप उसी गड्ढे को, ठीक है, वो दस दस फीट के गड्ढे को आप एक ही जगह खोदोगे तो मतलब आपका सौ फीट हो गया। आपने दस दस फीट के गड्ढे दस जगह खोदे, ठीक है, तो पानी वहां पे नहीं निकलेगा। अगर आप उसी गड्ढे को एक ही जगह खोदोगे, दस दस फीट के गड्ढे को, अगर वो सौ फीट हो जाता है तो आपके वहां पे चांस है, बहुत बड़े चांस है कि आपको वहां पे पानी मिल जाए। इसी प्रकार से आप इधर उधर इधर ज्यादातर चीजों के चक्कर में, भटकने के चक्कर में, पहले आप कोशिश कीजिएगा कि आप पहले एक चीज को बहुत अच्छे से निपटा लें, उसके बाद में आप दूसरी चीज पे जाएं। ठीक है, धन्यवाद वीडियो यहाँ तक देखने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो कृपया करके लाइक करिएगा, और अगर आपको पसंद नहीं आती है तो आप एकदम फ्री हो डिसलाइक करने के लिए, बट आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपने वीडियो क्यों डिसलाइक करी है और मैं इसमें क्या-क्या आपके लिए सजेशंस हैं जो आपके इम्प्रूवमेंट वीडियो को और अच्छा बनाने के लिए मैं यूज़ कर सकती हूँ। और धन्यवाद, आपका दिन अच्छा हो और पढ़ाई अच्छे से करें। कृपया करके क्वेश्चन सॉल्व करते रहें। pdf आपको रोजगार विद Ankit में मिल जाएगी। धन्यवाद।